हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आपका एक और मज़ेदार एपिसोड में। आज का एपिसोड भी होने वाला है आपके लिए full of remedies, full of knowledge, full of ज्ञान और आपकी बहुत ज़्यादा मदद होने वाली है क्योंकि आप हमारे ऑकल्ट साइंस वाले पॉडकास्ट को बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, इसलिए हमारा फ़र्ज़ बनता है हम यूनिक यूनिक अच्छे अच्छे लोगों को लेकर आए। तो आज हमारे साथ ऐसे ही एक बहुत ही मशहूर न्यूमेरोलॉजिस्ट न्यूमेरोलॉजिस्ट Sonniyya Jain जी मौजूद हैं। राधे राधे जी।
राधे राधे।
राधे राधे मैम, स्वागत है आपका हमारे पॉडकास्ट पे।
मैम की एक बड़ी यूनिक बात है कि जो इनकी रेमेडीज़ होती है बड़ी यूनिक होती है। कैसे कि मैम सोप और क्रिस्टल्स की रेमेडी देती है। तो क्रिस्टल्स हमें फिर भी सुना हुआ था, बट मैम कहती है मैं सोप की रेमेडीज़ देती हूँ, मतलब लोगों को नहला धुला के उनकी सारे नेगेटिव एनर्जीज उतारती हूँ। तो हम धीरे धीरे इसके बारे में भी जानेंगे। तो सबसे पहले welcome ma'am, कैसे हो आप?
मैं बढ़िया।
मैम
क्या चल रहा है मैम? लाइफ लाइफ कैसे चल रही है? बढ़िया चल रही है, मज़ा आ रहा है?
बढ़िया बढ़िया।
पॉडकास्ट देखते हो हमारे?
हाँ, बीच बीच में देखती रहती हूँ।
सिर्फ़ रील्स देखिए मुझे लग रहा है बड़े बड़े पॉडकास्ट पूरे वो यूट्यूब पे नहीं देखे।
नहीं।
अच्छा मैम, तो थोड़ा बताओ कि कितना टाइम आपको हो गया न्यूमेरोलॉजी में और
सबसे पहले तो thank you for inviting me. आपका मतलब आपके चैनल के माध्यम से मैं अपनी नॉलेज डिलीवर कर पाऊँ। And thanks to my gurus जितनी जिनकी वजह से मैं आज यहाँ हूँ, ग्रैटिट्यूड टू देम। एंड अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं uh, शायद बचपन से ही इस फील्ड में हूँ।
बचपन से कैसे मैम?
बचपन से मेरी दादी जी जो है, मतलब बहुत सारे जैसे लोग उनके पास आते थे, वो नेगेटिविटी उतारती थी लौंग से, है ना, उनको बहुत सारे मंत्राज आते हैं, आते थे, मतलब she is passed away.
अच्छा।
तो जब वो उतारती थी तो मैं बस उन्हें वॉच करती थी। तो एक बार when I was in tenth class, तो मैंने कहा मम्मा आप ये क्या करते हो और कुछ बुदबुदाते हो आप बोलते हुए, तो मुझे भी सीखना है। तो उन्होंने कहा ठीक है मैं तुम्हें बताऊंगी, लेकिन एक प्रॉमिस करना पड़ेगा। मैं कहा प्रॉमिस कैसा? कि कभी भी किसी का भी, मतलब एक तो किसी के बुरे के लिए नहीं करोगी और इस चीज़ का तुम चार्ज नहीं करोगी,
अच्छा
अच्छा।
मतलब नज़र उतारने का भी एक प्रॉपर एक मंत्र होता है।
ठीक है।
तो मैंने कहा ठीक है। तो उन्होंने she transfer that mantra to me and उसके बाद वो मंत्रा जब भी किसी का मैं नेगेटिविटी मतलब लॉन्ग से जैसे हम नज़र उतारते हैं या किसी की भी उतारते हैं, तो वो मैं फ्री करती हूँ, मतलब किसी की नेगेटिविटी रिमूवल। तो वहाँ से ही उनको देखती आ रही हूँ और ये इंटरेस्ट ना जैसे बचपन से ही था, बट कहते हैं ना रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, पढ़ाई, तो उस टाइम की सोनिया को पता नहीं था कि ये सोनिया इतनी स्पिरिचुअली इतना आगे बढ़ जाएगी और उसको अपना प्रोफेशन बना लेगी।
तो मैम ये न्यूमेरोलॉजी क्यों चूज़ करा आपने?
Numerology, I am a maths honours, तो नंबर बचपन से ही मुझे अट्रैक्ट करते हैं, तो कहीं ना कहीं वो नंबर्स अट्रैक्ट कर रहे थे।
अच्छा।
तो मेरा एक पॉइंट था जब मेरी शादी हुई, मैरिज हुई, तो जब हम मेरा अपना कोचिंग इंस्टीट्यूट और बहुत सारी चीज़ें थी, मेरे हस्बैंड का अपना बिजनेस, तो ना जब भी हम प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते थे तो मुझे लगता था कि जैसे ही हमने प्रॉपर्टी इन्वेस्ट किया तभी क्या हुआ, हमारा बिजनेस में डाउनफॉल, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता था।
अच्छा।
एक बार हुआ, दो बार हुआ, तीन बार हुआ। मुझे लगा यार क्यों होता है ऐसा, मतलब एक बार हो जाएगा नॉर्मल है। फिर अब क्योंकि हमारी जैन फैमिली है तो एस्ट्रोलॉजी वगैरह में बिलीव नहीं करते हैं, तो मैंने कहा ठीक है जाके तो पता नहीं कर सकते, बट इस चीज़ को सीख के हमें मालूम तो हो सकता है ना। तो अब लेकिन एस्ट्रोलॉजी जैसा सब्जेक्ट है उसको सीखने में काफ़ी टाइम आपको डिवोट करना पड़ता है, मतलब तीन साल आपको कम से कम देने पड़ेंगे एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर बनने के लिए। वहाँ बहुत सारे कॉम्बिनेशन है। वहीं अगर मैं न्यूमरोलॉजी की बात करूँ तो न्यूमरोलॉजी जल्दी से समझ में आ भी जाती है, क्योंकि नंबर्स अगर हम बचपन से ही जी रहे हैं तो जब सीखा तो समझ में आया कि प्रॉपर्टी बन क्यों नहीं पा रही है हमारी।
क्या दिक्कत थी?
हमारे पास एक प्रॉपर्टी प्लेन एक आता है न्यूमरोलॉजी में टू फाइव एट का प्लेन, वो प्लेन नहीं था, ना तो मेरे पास था ना मेरे हस्बैंड के पास था। तो फिर उसे एक्टिवेट किया।
अच्छा।
हाँ, उसको एक्टिवेट करना पड़ता है।
और ये कुंडली के थ्रू ही देखा आपने कैसे देखा आप?
नहीं, न्यूमरोलॉजी नंबर्स के थ्रू, डेट ऑफ बर्थ के थ्रू।
अच्छा।
जी, डेट ऑफ बर्थ के थ्रू हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि आपके डेट ऑफ बर्थ में अगर ये योग बन रहे हैं, जैसे कि आपका प्रॉपर्टी योग बन रहा है या नहीं बन रहा, राजयोग बन रहा है या नहीं बन रहा। इनफैक्ट कुछ योग ऐसे भी होते हैं जो आपको मिस्टीरियस डेथ तक दिखाते हैं। जैसे पहले आ, मैं आपकी ऑडियंस को बताना चाहूँगी कि आ, सबसे पहला जो न्यूमरोलॉजी में होता है मूलांक और भाग्यांक, ठीक है। मूलांक यानी कि जिस डेट पे आप बॉर्न हुए हो, जैसे मेरी बॉर्न डेट है एट्थ अक्टूबर, तो मूलांक हुआ आठ। अब जैसे आपकी बॉर्न डेट थर्टी फर्स्ट, तो आपका जो मूलांक हुआ थ्री प्लस वन यानी कि फोर, आपका मूलांक हुआ फोर।
थर्टी फर्स्ट।
अब अगर हमें डेस्टिनी नंबर यानी कि भाग्यांक देखना है तो इस डेट ऑफ बर्थ के सारे डिजिट्स को हम प्लस कर देंगे। जैसे eighth October nineteen seventy eight, eight plus one plus zero plus one plus nine plus seven plus eight किया, that becomes to thirty four. Thirty four again two digit का नंबर है, उसे सिंगल पे किया, दैट इज सेवन, राइट। तो डेट ऑफ बर्थ में जितने डिजिट्स हैं उनको ऐड करके सिंगल नंबर पे लाए, वो हमारा भाग्यांक। तो मूलांक और भाग्यांक ये दो ऐसे नंबर होते हैं जो हमारी लाइफ में बहुत मेजरली रोल प्ले करते हैं। मतलब सारी कहानी यहीं पे अटकी हुई होती है कि आपकी लाइफ में क्या होना है और इनको पॉजिटिव रखना है या नेगेटिव रखना है। हर नंबर का, every number has positive and negative side, हर नंबर का पॉजिटिव और नेगेटिव साइड होता है।
अच्छा।
फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा इंसिडेंट लेते हैं कि एकता कपूर, आपने उनके सीरियल्स देखे होंगे है ना बहुत सारे, और हमारे कपिल शर्मा है ना, वो हर शो में उनके कपिल शर्मा जी के शो में आप देखोगे उनकी वन टाइम उनकी मदर पे फोकस किया जाता है, कैमरा एक बार आता है है ना।
जी।
इसी तरीके से जो एकता कपूर है वो अपने सीरियल्स में आ, अपनी जब वो क्रेडिट्स देते हैं, स्टार टेलीकास्ट वगैरह के बारे में लिखते हैं, तो अपनी मदर का नाम जरूर मेंशन करती हैं, शोभा कपूर। क्यों?
क्योंकि जो टू नंबर है या सेवन नंबर है, अगर टू या सेवन वाले पर्सन बेसिक या डेस्टिनी, क्योंकि कपिल शर्मा का मूलांक है दो, है ना, और एकता कपूर का है सेवन जून, तो उनका मूलांक है सेवन, तो ऐसे लोग अपनी मदर का सपोर्ट लेंगे तो उनकी लाइफ में बहुत ग्रोथ होगी। वहीं एट द सेम टाइम अगर वो अपनी मदर को लाइक उनसे बात नहीं करेंगे, उनसे झगड़ के रहेंगे, तो उनकी मदर का सपोर्ट नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी।
अच्छा।
और कई बार ऐसा भी होता है कि मदर का सपोर्ट मतलब कैसे ले सकते हैं, उनसे बिजनेस में एडवाइस लेके। अब सपोज बिजनेस में एडवाइस नहीं ले सकते, उनको नॉलेज नहीं है, है ना, तो उनसे पचास सौ रुपये ले लीजिए बिजनेस में डालने के लिए, बट वापस ज़रूर कर देना।
पर बिजनेस से रिलेटेड सपोर्ट जरूरी है रादर देन मतलब कोई और सप...
हाँ जी, कैसे भी किसी भी फॉर्म में। अब जैसे मैंने बताया ना, एकता कपूर मेंशन कर रही हैं, कपिल शर्मा एक बार फोकस डाल रहे हैं। अब अगर मान लीजिए आपकी मदर दूर रहती हैं, दूसरी सिटी में रहती हैं, तो ऐसे केस में एक रेमेडी हम जो करवाते हैं, हम ये करवाते हैं कि उनसे चावल ले लो थोड़े से और वो अपने चावल के कंटेनर में डाल दो।
अच्छा।
हाँ, और लेकिन जैसे ही वो कंटेनर खाली होने वाला हो उससे पहले पहले उसे वापस फिल कर दो, तो वो कंटेनर खाली नहीं होना चाहिए, तो आपका टू नंबर एक्टिवेट रहेगा।
मैम ऐसा ऐसा हो सकता है कि जैसे कपिल शर्मा जी जो दिखाते हैं अपनी मॉम का फेस वो ऐसे ही दिखा रहे हैं जैसे मॉम शो एंजॉय करें मतलब आप श्योर है कि वो ये फॉलो कर रहे हैं वो पर्पसली फॉलो कर रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, यस यस, और हम एज एन रेमेडी देते हैं। हम एज मेरा खुद का फ़ोन, मैं अपनी मदर का मतलब जिन्होंने उसमें भले ही सौ रुपये डाले हो, पचास रुपये डाले हो, हम ये रेमेडी भी करवाते हैं कि आप लो, भले ही क्यों चाहे पचास रुपये लो, दस रुपये लो, उनसे लो, और नहीं तो उनके पैर छू के निकलो डेली, मदर का सपोर्ट। तो मतलब टू नंबर वालों,
हम ये तो वैसे हर नंबर ही एक्टिवेट कर देगा माँ बाप के पैर छूने से।
बिल्कुल वन नंबर को अगर एक्टिवेट करना है तो फादर के पैर छू के निकलो।
अच्छा।
वन नंबर के लिए सबसे पहले देखो इंटरनल रेमेडीज बहुत ज़रूरी है।
हम तो एक काम करते हैं ना, दो और सात क्यों सब नंबर्स के लिए हमारे व्यूअर्स के लिए एक्टिवेशन दे देते हैं एक बार क्विकली क्विकली।
जी बिल्कुल, जैसे टू और सेवन की बात करें तो पहले तो टू नंबर को पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए, ये भी एक रेमेडी है।
अच्छा।
अब अगर वो पर्सन जैसे आजकल के बच्चे हैं, पानी एक सिप पिया और फेंक दिया, जिस नम, जिसका टू नंबर होगा, बर्थ नंबर या डेस्टिनी नंबर से आ गया, और वो पर्सन पानी वेस्ट करेगा, उसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाएंगी।
मतलब जो दो तारीख को पैदा हुए हैं ग्यारह तारीख को और बीस तारीख को।
तारीख को जी, और उनतीस तारीख को।
कैसी प्रॉब्लम आती है?
बिजनेस से रिलेटेड, रिलेशनशिप से रिलेटेड मोस्टली जो होती है
ओवरऑल प्रॉब्लम ही आएगी लाइफ।
प्रॉब्लम्स ही रहेंगी, ओवरऑल प्रॉब्लम्स ही रहेंगी। और इसी तरीके से वन नंबर वाला अगर आ, दूसरे के इन्फ्लुएंस में आके, क्योंकि वन नंबर क्या है, सूर्य का नंबर है। अब अगर किसी का बेसिक नंबर जैसे one number, nineteen number, twenty eight number, जिसकी बॉन्ड डेट ये है, ऐसे लोग अपने माइंड को मतलब ऐसा रखते हैं कि मुझे ये करना है तो मतलब करना है, उनके माइंड को कोई हिला नहीं सकता। एक बार डिसीजन ले लिया तो ले लिया, तो अच्छे बिजनेसमैन भी होते हैं। अब लेकिन यही वन नंबर अगर लेजीनेस दिखाए, है ना, तो कहीं ना कहीं वो नंबर नेगेटिव हो जाता है। तो हम वन नंबर में एक तो सूर्य भगवान को जल चढ़ाने को बहुत बोलते हैं। सबसे पहली रेमेडी यही है कि सूर्य भगवान को जल चढ़ाओ। अब जब सूर्य भगवान को जल चढ़ाते हैं तो लोग नॉर्मली मिस्टेक क्या करते हैं कि यहाँ से जल चढ़ाते हैं, बट सूर्य भगवान को जल यहाँ से, मतलब कि आपके, हाँ बिल्कुल यहाँ से जल चढ़ाना चाहिए, ताकि जो वाटर में से वो रेज है वो आपके थर्ड आई चक्रा में सीधा पास हो, राइट। अब बात करते हैं थ्री नंबर की। अभी जैसे अब थ्री नंबर जो होता है, है ना, थ्री नंबर क्या कहता है कि अगर आप किसी भी बिजनेस में हो, फॉर एग्जांपल आपका भी एक ये पॉडकास्ट एक बिजनेस है, अगर आप में से कोई तीन नंबर वाला पर्सन है, है ना, अच्छा, तो वो पैसों का लेन देन अपने पास, मतलब यहीं से ट्रांजेक्शन हो, तो वो बिजनेस को ज़्यादा ग्रोथ मिलती है।
ये है।
तीन नंबर वाले को मान लीजिए शॉप है, उसको गले पे बिठा दो, क्योंकि तीन नंबर जुपिटर, जुपिटर क्या है, एक्सपेंशन का कारक है, मतलब आपकी एक्सपेंशन करवाता है in terms of money, in terms of family, in terms of relationship, सभी चीज़ों में।
okay.
ओके।
<laughs>
कल से आप गल्ले पे।
थोड़ा बहुत वैसे कैश तो रखता ही हूँ मैं अपने पास हमारा।
आप
अब से मैम मतलब खर्चा भी उनसे ही करवाना चाहिए, सैलरी डिस्ट्रीब्यूशन और ये
करवा सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फोर नंबर की बात करें, अब देखो चार नंबर क्या है, राहु। राहु कहता है डिसिप्लिन हो जाओ। अगर ये पर्सन डिसिप्लिन नहीं होगा, ऑर्गेनाइज नहीं होगा, तो क्या होगा, डाउनफॉल।
डाउनफॉल।
अब दूसरा, अब मान लीजिए आप अलार्म लगा रहे हो मॉर्निंग में छः बजे का, पाँच मिनट बाद स्नूज पे लगा दिया, एक बार चलो ओके, फिर पाँच मिनट बाद वो छः बजे का अलार्म लगा के अगर आप सात बजे उठ रहे हो, तो यानी कि आप चार नंबर के पॉजिटिव एट्रीब्यूट को अपनाने की बजाय उसके नेगेटिव एट्रीब्यूट की तरफ जा रहे हो। मतलब चार नंबर को, आठ नंबर को न्यूमरोलॉजी में बहुत खराब बोला गया है। मानती हूँ हार्डशिप देता है, डिलेज देता है, लेकिन चार नंबर अथाह पैसा देता है, अथाह पैसा, लेकिन उसके पॉजिटिव एट्रीब्यूट की तरफ अगर चलोगे तो।
मैम पॉजिटिव कैसे एक्टिवेट होगा?
जैसे डिसिप्लिन हो जाओ। अब हमारे घर में अगर मान लो बच्चा है चार नंबर का, बहुत खुराफाती, बहुत शरारती होगा, सोफे फाड़ेगा।
पर मैम कहना आसान है ना, डिसिप्लिन होना मतलब मुश्किल चीज़ है।
मैम लेकिन रेमेडी तो बताओ कोई,
चार नंबर वाले अगर सपोज अगर किसी की लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही है तो उसे हम कहते हैं चाय पत्ती दे दो स्वीपर को, जी, या कॉफ़ी बांट दो।
अच्छा।
बनी हुई या फिर पाउडर
नहीं नहीं, पाउडर <laughs> पाउडर पाउडर या स्वीपर को, हाँ, sweeper means male sweeper, sweeper means male sweeper.
बना के भी पिला सकते हैं?
कई बार जैसे कहते हैं कि मेड को दे दे, नहीं, मेल मेल
मैम इससे फ़र्क पड़ जाएगा मेल ही होना चाहिए।
हाँ जी,
अगर फीमेल को दे दिया तो वहाँ उल्टा हो जाएगा।
नहीं उल्टा नहीं होगा। उल्टा देखो इसमें हमारी रेमेडीज में कभी भी उल्टा वाली कोई बात नहीं है, लेकिन हाँ उसका जो हाँ इम्पैक्ट मेल स्वीपर।
इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा।
बट मैम ये तभी करनी चाहिए जब कोई प्रॉब्लम हो, या वैसे ही कर दो और बढ़िया हो।
नहीं नहीं, अगर आप अगर चार नंबर वाले हो, जैसे आपका थर्टी वन से फोर है, अगर आप इसे करते रहोगे तो लाइफ में जितना अर्न कर रहे हो, जितनी ग्रोथ कर रहे हो, उससे ज़्यादा और ग्रोथ की तरफ आगे चले जाओगे।
कब करना है और कितने दिन तक करना है?
कभी भी कर सकते हो। जैसे नॉर्मली हम मॉल्स वगैरह में जाते हैं, वहाँ मेल स्वीपर्स मिलते हैं वॉशरूम के बाहर, तो उनको आते जाते चाय पत्ती नहीं, पाँच दस रुपए का कॉइन पकड़ा दो, बस। ये भी एक रेमेडी है।
अच्छा, अगर वो 500 का नोट पकड़ा रहा है सीधा तो होगी तरक्की?
नहीं। <laughs> वो आपका चॉइस है, वो आपकी चॉइस है, बट यहाँ पर कॉइन मैंडेटरी है। बट अगर ठीक है नहीं है उस टाइम पे, जो आपको लगता है आपकी पॉकेट जितना अलाउ करती है उतना दो,
अच्छा, बेनिफिट ही करेगा वो भले कितने ही दो।
बेनिफिट ही करेगा। हाँ जी, बेनिफिट ही करेगा। अभी नंबर फाइव की अगर हम बात करें, नंबर फाइव है versatile number, Aamir Khan five number है, है ना। अब वर्सटाइल यानी कि एक पाँच नंबर वाला ना, एक हम जब रेस्टोरेंट में जाते हैं, है ना, हम क्या करते हैं, पनीर टिक्का ले आओ, शाही पनीर ले आओ, दाल मखनी या रोटी। पाँच नंबर वाला ऐसे नहीं मंगाएगा खाना, पाँच नंबर वाला थाली ऑर्डर करेगा।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि उसे वैरायटी पसंद है। आमिर आमिर खान की हर जो मूवी है, हर टॉपिक, हर सब्जेक्ट अलग है, हर डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में उसने मूवी बनाई है, है ना। तो पाँच नंबर वैरायटी पसंद करता है। अभी पाँच नंबर, लेकिन क्या होता है, वैसे तो पाँच नंबर बहुत ब्लेसिंग का नंबर है। आप बहुत सारी कंपनीज के नाम देख लो, फाइव पे आते हैं, अमूल, एम आर एफ, है ना। लेकिन क्या है, पाँच नंबर कई बार लोगों के पास होकर भी उसकी ब्लेसिंग्स नहीं मिल पाती है, क्योंकि वो एक्टिवेट नहीं होता है।
एक्टिवेट कैसे करते हैं?
पाँच नंबर की सबसे सरल रेमेडी है कि आप वेनसडे मॉर्निंग में बर्ड्स को मूंग की दाल, हरी मूंग की दाल, रात को आपने ट्यूसडे नाइट में सोक करनी है और वेनसडे मॉर्निंग में उसे खिलानी है बर्ड्स को।
हम्म।
या फिर आप ये भी कर सकते हो कि आप गाय को हरा चारा खिलाओ वेनसडे को, वेनसडे टू वेनसडे अगर आपने गाय को हरा चारा खिला दिया, आपका मरकरी एक्टिवेट हो जाएगा।
अच्छा।
क्योंकि मरकरी पाँच नंबर बैलेंस का नंबर इस तरफ से है। देखो अगर आप वन टू थ्री फोर, चार नंबर ऊपर, चार नंबर नीचे, सिक्स सेवन एट नाइन, तो पाँच नंबर एक बैलेंस का नंबर है, बहुत पॉजिटिव नंबर कहा जाता है न्यूमरोलॉजी में इसे, फाइव नंबर को
सबसे ज़्यादा टॉप का नंबर है ऐसा कहते हैं ना कि
कह सकते हो। न्यूमरोलॉजी में सबसे ज्यादा टॉप के नंबर में वन फाइव सिक्स और थ्री आते हैं। ऑल्दो और नंबर की भी अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है, है ना, बट ये अपने आप में जैसे कह सकते हैं ना राजा वाले नंबर है ना, टॉप पे है ना, तो ये वो वाले नंबर्स हैं।
अच्छा।
अभी सिक्स की बात करें तो सिक्स नंबर वीनस का नंबर है, तो जो लोग छः नंबर, पंद्रह नंबर, चौबीस नंबर को बॉर्न हुए हैं वो रूल होते हैं नंबर सिक्स से। तो ऐसे लोग सिक्स नंबर यानी कि लग्जरी का number, six number materialistic number, पैसा हर एक किसी को चाहिए आज की डेट में, है ना। तो सबसे इजी रेमेडी आपको यहाँ अपने शुक्र पर्वत पे, ये शुक्र पर्वत होता है, तो इस शुक्र पर्वत पे अगर आप परफ्यूम या इत्र लगा लेते हो, सबसे बेस्ट है इत्र, इत्र लगा लो तो ये आपका शुक्र पर्वत जब एक्टिवेट हो जाता है, यानी कि आप वीनस को एक्टिवेट कर रहे हो, तो ये आपका वीनस यहाँ से एक्टिवेट हो जाता है।
राइट हैंड या लेफ्ट हैंड?
दोनों हैंड में लगाओ, दोनों हाथों पे लगाओ, बाकी राइट हैंड जरूरी है, ठीक है। उसके बाद सेवन, सेवन नंबर यानी कि आपका केतु, सोलह डेट आती है, सेवन डेट आती है, ट्वेंटी फाइव डेट आती है इसमें। तो इन डेट पे जो बॉर्न होते हैं वो नंबर सेवन से रूल होते हैं। ऐसे लोग कभी सेटिस्फाइड नहीं होते। मतलब आप देखोगे गाड़ी लॉक किया, दोबारा चेक करेंगे।
वो तो सबके साथ होता है, हमारे साथ भी हो जाता है।
वो तो पूरा बाहर इंडियन
नहीं, रीच, ये कंफ्यूज स्टेट में रहते कि मेरे ये सेल्फ डाउट, सेल्फ डाउट जिसे कहते हैं ना,
इनके साथ ज़्यादा होता है।
हाँ।
सेल्फ डाउट में रहते हैं कि रात को अगर नॉक इतना भी नहीं पता है कि मैंने बंद कर दिया, फिर भी कहेंगे चेक कर लो। इनको सेल्फ डाउट में इनका कहीं ना कहीं रहता है और लाइफ में कहीं ना कहीं सेटिस्फाइड नहीं होते हैं कि अभी अधूरापन है, अभी अधूरापन है, कहीं ना कहीं इन्हें ऐसा फीलिंग होता है। तो इसमें सेवन नंबर में हम कहते हैं कि आप डॉग्स को फीड करो। अभी सेवन नंबर में ही बात करें तो एक कंपाउंड ऐसा भी है जिसको आ, ये कह सकते हैं हेल्थ में इशू, हेल्थ अगर इशू नहीं है तो मैरिटल लाइफ में इशू, मैरिटल लाइफ में इशू नहीं है तो उसकी अपने बच्चों से नहीं बनेगी, अगर बच्चों से बन रही है तो उसके बच्चों को हेल्थ इशू हो सकता है। वो है सोलह नंबर।
अच्छा।
सोलह नंबर अभी आ तो साथ ही रहा है, लेकिन सोलह नंबर एक ऐसा कंपाउंड नंबर है जो ये प्रॉब्लम्स देता ही देता है। तो अब लेकिन हमारा काम डराने का नहीं होता, वी आर सोल्यूशन प्रोवाइडर. तो हम क्या करते हैं ऐसे में उसको बचपन से ही बच्चे रेमेडी क्या दे देते हैं कि बेटा आपके जो भी फ्रेंड सर्कल है उसमें आपको लॉयल होना है, क्योंकि सोलह नंबर को हम कार्मिक नंबर भी कहते हैं कि आपने पिछले जन्म में आपने अपने पार्टनर को डिच किया होगा, उसके साथ लॉयल नहीं रहे होंगे, जिसकी वजह से आपको ये डेट मिली है। तो अब ऐसे में अगर उसको हम लॉयल होने को कह दें, अपने पार्टनर को डिच ना करें, उनके प्रति आप लॉयल्टी दिखाएं, तो कहीं ना कहीं वो सोलह नंबर पॉजिटिव रहेगा। साथ ही साथ सात नंबर की रेमेडीज तो हम करवाते ही हैं, सात नंबर की रेमेडीज यानी कि डॉग्स को फीड करवाते हैं।
और क्या ऐसे कुछ पर्टिकुलर है कि ब्लैक डॉग को ही खिलाना है या अच्छा किसी भी
नहीं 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 नहीं, किसी भी डॉग को, किसी भी डॉग को खिला सकते।
और कोई वो भी होता है कि दूध पिलाना है या बिस्किट डालने हैं, चिकन खिलाना
देखो मीठा बिस्किट, मीठा चीज़ नहीं खिलानी, क्योंकि मीठे से डॉग डॉग्स को एलर्जीज हो जाती है।
प्रॉब्लम होती है।
तो आप बिस्किट खिलाओ, रोटी खिलाओ, दूध खिलाओ, बट अगर रेमेडीज कर रहे होगे तो वो इजीली खाएगा भी नहीं।
हम्म, अच्छा।
हाँ, ऐसा भी होगा कि आप नॉर्मली देखोगे कि आपके घर के बाहर डॉग्स है, जब आप रेमेडी पर्पज से जाओगे तो वो खाएंगे भी नहीं।
अच्छा।
उन्हें पता चल जाता है।
ये भी होता नहीं, उन्हें पता नहीं चलता क्योंकि डेस्टिनी आपको प्रॉब्लम्स डालती है, डेस्टिनी वो आपको कंप्लीट नहीं करने देती चीज़ों को।
थोड़ा सा। हाँ मैम, कई बार ऐसा होता है कि डॉग सूंघ के ही चले जाते हैं, वैसे रोज खाते हैं उस आइटम को।
जी
तो मतलब नेचर बेसिकली तुम्हारे अगेंस्ट है, डेस्टिनी जिसको कह लो, तो इसलिए वो खा ही नहीं रहा।
जी जी जी। डेस्टिनी में इवेंट्स जब हमारे होने होते हैं तब वो होते हैं और उसको हमें सही करना होता है। अभी जैसे हम बात कर लेते हैं एट नंबर की, एट नंबर यानी कि सेवनटीन और आपका एट डेट हो गया और एक आपका ट्वेंटी सिक्स, यस ट्वेंटी सिक्स।
ट्वेंटी सिक्स।
अब इन बॉन्ड डेट पे जो आता है वो होता है एट नंबर। एट नंबर की लाइफ में डिलेज बहुत है, सबसे परेशान नंबर एट ही है। फोर टू एंड एट सबसे डिले एट के नंबर में, शनि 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 यानी कि शनि शनि। तो चीज़ें आसानी से नहीं मिलेंगी, डिले होकर मिलेंगी, धीरे धीरे मिलेंगी। लेकिन इनको हम ये कहते हैं पेशेंस बना के रखो, कंसिस्टेंसी बना के रखो, क्योंकि जहाँ ये यू टर्न मारते हैं ना, वहीं लाइफ में उनकी ग्रोथ थी।
तो ये यू टर्न इसीलिए आप देखोगे एट नंबर वाले लाइफ में ना जब भी किसी प्रोफेशन में होंगे, बिजनेस में होंगे, थर्टी फाइव ईयर्स तक स्विच करते रहेंगे अपने बिजनेस में, कभी कुछ करेंगे, कभी कुछ करेंगे, कभी कुछ करेंगे, कभी कुछ करेंगे। At the age of thirty five इन्हें समझ में आता है कि हाँ मुझे ये करना है, मुझे ये चीज़ है, तो वो उस चीज़ में तब जाके ग्रोथ करते हैं। तो आठ नंबर वालों के लिए जो रेमेडी सैटर्न की जो आती है, हम कहते हैं शनिदेव मंदिर जाओ और वहाँ आपको तेल चढ़ाना है, वो सारे चीज़ें जो भी चढ़ाते हैं। लेकिन एक गलती करते हैं लोग, वहाँ जाके जो रेडीमेड थाली मिलती है उसमें लोहा, लोहे का सामान होता है, कील होती है, तेल होता है, कपड़ा होता है, उड़द की दाल होती है, है ना, वो उस दिन खरीदना वर्जित होता है सैटरडे को, और लोग वहीं से जाके वही चीज़ सैटरडे को खरीद रहे हैं। तो आप रेमेडी कर रहे हो तब भी रेमेडी का रिजल्ट नहीं मिलेगा।
अच्छा।
तो आपको पहले लाके रखो, नहीं तो फिर आप एक काम करो, उस दिन आपको ये नहीं खरीदना आपको लगता है तो आप पाँच दस रुपये जो भी है आपके पास सैटरडे को मतलब उनके डोनेशन बॉक्स में डाल दो। और शनिदेव से ना सिर्फ एक ही प्रार्थना करनी है कि हे शनिदेव, जाने अनजाने मुझसे जो भी गलती हुई उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, मुझे उसके लिए क्षमा दान दे दो, क्योंकि शनिदेव सिर्फ कर्मों के न्यायदाता हैं।
हम्म।
तो अगर आपने एक भी इधर उधर कर दिया ना तो शनिदेव कहते हैं अब मेरी बारी है, नाउ इट्स माय टर्न, अब तुम्हारा हिसाब किताब मैं कर रहा हूँ।
पर ये रेमेडी सबको ही नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये शनि का ही साल है 2024।
2024 वैसे तो एट आता है, लेकिन हर एक का अपना अपना दशाएं क्या आ रही है, महादशा क्या है, पर्सनल ईयर क्या है, हर एक की अलग अलग कैलकुलेशन होगी। यूनिवर्सली तो एट आ रहा है, बट अगर पर्सनली कैलकुलेट करें तो वो डिफरेंट डिफरेंट होती है, है ना।
ओके यस
अभी क्योंकि आठ मार्च की शिवरात्रि है तो कोई भी विश मैनिफेस्ट कर रही हूँ तो उसके लिए आपको क्या करना है, शिवरात्रि वाले दिन आपको बरगद के पेड़ पे जो उनकी जटाएं होती हैं उसमें गांठ लगानी है अपनी विश बोलते हुए, है ना, वो गांठ लगा देनी है। और जब आपकी विश मैनिफेस्ट हो जाए तो उस गांठ को जाकर खोलना है। अगर वो गांठ नहीं मिलती आपको कि मैंने कहाँ लगाई थी या क्या हुआ, तो आप दोबारा गांठ लगाइए और उसको खोलिए। बहुत पावरफुल डेट डेट है डेट है और वो डे भी अच्छा है, तो उस दिन अगर आप करते हो तो आपकी विश ज़रूर मैनिफेस्ट होगी।
बिल्कुल तो भाई
ये तगड़ा तीर दे दिया आपने एक और।
अच्छा मैम हमने स्टार्टिंग में बात करी थी सोप्स की तो आप थोड़ा सोप का बताओ कि ये कैसी रेमेडी है और ये कैसे लोगों की लाइफ में इम्पैक्ट करती है और किन किन लोगों को आप कैसा सोप रेफर करते हो?
ये तो मेरा हीरो है। <laughs> हीरो इसलिए कहूँगी क्योंकि जितने अब्रॉड में क्लाइंट्स होते हैं, अगर मैं उन्हें बोलूँ कि स्वीपर को करवाना है या ये दस लोगों को खाना खिलाना है या ये करना है, तो वो नहीं कर पाएंगे, है ना। तो अब नहाने से उनको सिर्फ एक सोप कहा कि नहाना है और वो हो जाता है। अब क्यों होता है, देखो जब भी हम, जो हमारी बॉडी है वो पांच तत्वों से बनी है, जल, वायु, अग्नि, पृथ्वी, आकाश, है ना। ब्रह्मांड भी इन पांच तत्वों से बना है।
तो जब हम इनके कांटेक्ट में आते हैं तो हमारी ऑरा बूस्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल जब आप पूजा करने से पहले नहाते हो, पानी से नहाते हैं तो हमारा ऑरा बूस्ट होता है। इसी तरीके से जब जोत लगाते हैं तो जोत से हम इस तरीके से उनकी वाइब्रेशन लेते हैं। अग्नि में हाथ तो डाल नहीं सकते हैं, तो वो भी ऑरा बूस्ट करता है। अब ऐसे में जब ऐसी मडवात हो गया है ना, तो जब अगर आपको किसी जब हम सोप में, जैसे मैं आपके प्लेटफॉर्म के माध्यम से बताऊंगी, एक सोप ही सिखा देती हूँ, नेगेटिव रिमूवल सोप, है ना। जैसे आप लोग हो, आपका अच्छा खासा पॉडकास्ट वगैरह सब चला, लेकिन ना लोग दूसरों की प्रगति से जलते हैं, है ना, नजर लगाते हैं कि यार ये कितना अच्छा कर रहा है, ये है वो है, तो नेगेटिविटी आ जाती है कहीं ना कहीं, कैसे ना कैसे।
नज़र लगा देते हैं।
तो आप क्या करते हैं, अब मैं आपको बोलूँ कि आप कॉफ़ी डाल के नहाओ, लौंग डाल के नहाओ, है ना, और सिनेमन पाउडर डाल के नहाओ, कहोगे मैडम क्या इधर से किचन से लेके रखो डब्बा, कभी भूल गया कभी याद रहा, सोप से तो नहाना ही है। तो वही इंग्रेडिएंट्स हम सोप में यूज़ कर देते हैं और वो सोप आपका नेगेटिविटी रिमूवल सोप बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया कि आपको पियर सोप लेना है, उसको ग्रेट कर लेना है, उसके अंदर सिनेमन पाउडर और थोड़ा सा क्लव पाउडर रोस्टेड कर लेना है, उसे तवे पे भून लेना, उसे रोस्ट करके पाउडर बना लेना है, और एक कॉफ़ी पाउडर, ठीक है, और थोड़ा सा सरसों का तेल। कॉफ़ी पाउडर जो डलेगा एक चम्मच डलेगा, आपका सिनेमन पाउडर फाइव पिंचेस मतलब हल्का सा, और आपका जो लौंग का पाउडर है वो भी टू थ्री पिंचेस, और जो क्लव वो हुआ आपका सरसों का तेल वो आधा चम्मच। उसको पहले पाउडर, उसको अपने जो पियर सोप था उसे अपने माइक्रोवेव में ग्रेट कर, वो कर लिया, मेल्ट कर लिया। जब वो मेल्ट हो जाएगा तो उसमें ये सारे पाउडर्स मिला देने हैं, सिनेमन पाउडर, रोस्ट अपना क्लव पाउडर और एक कॉफ़ी पाउडर। उसके बाद आपको उसमें ऑयल डाल देना है एंड then आपको अभी मोल्ड तो होंगे नहीं जैसे, तो क्या कर सकते हैं, जो थर्माकोल के डिस्पोजेबल्स आते हैं उसमें भी डाल के आप वो बना सकते हैं।
ऑयल कौन सा डालना है?
सरसों का तेल, सरसों का तेल की जगह आप कोई ऑयल नहीं डाल सकते।
और साबुन वही लेनी है, पेयर्स साबुन लेनी है।
हाँ, क्योंकि वो ग्लिसरीन सोप बेस है। अभी आप कोई और लोगे तो उसमें कोई ना कोई केमिकल होगा, है ना।
अच्छा।
तो इसका भी रीज़न है, जब हमारी क्लासेस होती है तो अब उसमें हम टेक्निकल बातें भी समझाते हैं कि अगर बहुत विंटर मतलब या कोई ऐसे टेम्परेचर में रह रहा है जैसे लद्दाख जैसा एरिया, तो वहाँ पे ये वाला सोप बेस यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ दूसरा यूज़ करेंगे। ह्यूमिड क्लाइमेट है तो कैसे यूज़ करेंगे, तो वो टेक्निकलिटी भी समझाई जाती है।
हम्म हम्म।
तो वहाँ अलग अलग चीज़ें होती हैं।
और ये तो ये नज़र हटाने के काम आएगा और हर कोई कर सकता है कि ऐसा तो नहीं?
ये नज़र हटाने के लिए, ये मनी स्टक हो गया है, आपके ऊपर नेगेटिविटी है, आप डिप्रेशन में हो, किसी any problem, result will be come out in three days.
अच्छा इतनी जल्दी?
Three days. इसके इतने टेस्टिमोनियल्स है, इतने टेस्टिमोनियल्स है, मतलब कई बार तो हमारे वेबिनार में जैसे मैं फ्री क्लासेस देती हूँ तो मेरे जब आते हैं ऑडियंस तो सीख के जाते हैं और किसी अपने क्लाइंट को देती है, जब उनको वहाँ से रिजल्ट मिलते हैं तब वो हमसे सीखने आते हैं।
आपने बताया कि अब्रॉड में भी लोग करते हैं तो कौन से कौन से कंट्रीज़ में आप रेमेडीज़ दे चुके हो ये वाली अगर आप बता सकते हो?
मेरे बहुत सारे अलग अलग क्लाइंट्स हैं, जैसे सिंगापुर हो गया, मतलब अलग ऐसा कोई स्पेसिफाइड नहीं है, बट ये है कि हर कंट्री में कहीं ना कहीं ये हमारा चल जाता है।
हाँ मैम कोई बताओ ना क्लाइंट एक्सपीरियंस कोई बढ़िया हुआ हो और बताया हो आप।
कोई बहुत परेशानी में हो और कोई टेस्टिमोनियल आपके पास आया हो।
टेस्टिमोनियल्स तो बहुत सारे हैं। अभी अगर मैं बात करूँ कि पीछे एक हमारी, मेरे एक शोरूम का मैंने वो किया था, उन्होंने अपने कंपनी का नेम, मतलब जो शोरूम का नेम था वो मुझसे ही न्यूमरोलॉजी का कंसल्टेशन लिया था। जब उन्होंने न्यूमरोलॉजी कंसल्टेशन लिया था, अब उनका नाम सेट करके हमने दे दिया। अब वो थोड़े टाइम बाद मेरे पास आए कि मैम काम तो बढ़िया चल रहा है, काम में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक प्रॉब्लम है। मैंने कहा क्या प्रॉब्लम? तो मैम कि ना मेरे सिल्वर के आर्टिकल्स ज़्यादा मिल रहे हैं, बिक रहे हैं, चांदी के, गोल्ड वाले नहीं बिक रहे हैं।
हम्म।
अब वहाँ न्यूमरोलॉजी कुछ नहीं करेगी, क्योंकि पर्सन का क्वेश्चन ये है कि भाई मेरे पास पैसा तो आ रहा है लेकिन वो चांदी से आ रहा है। अब क्योंकि डायमंड का ज़्यादा बिकेगा तो डायमंड में तो मोटा मार्जिन है, है ना।
हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है, अब नाम कंपनी का मैंने ही सेट किया उनका ज्वेलरी शोरूम का, तो मैंने कहा ठीक है, मैंने वास्तु विजिट किया तो देखा कि उन्होंने N N W north north west, ये जो अट्रैक्शन का जोन होता है, यहाँ पे सिल्वर आर्टिकल्स लगाए हुए थे, जितने भी चांदी के ग्लास, चांदी के ऑर्नामेंट्स थे, वो सारे एन एन डब्ल्यू में लगाए हुए थे और डायमंड दूसरी तरफ लगे हुए थे।
अच्छा।
तो फिर उनके सारे डायमंड की ज्वेलरी वहाँ शिफ्ट करवाई एन एन डब्ल्यू में और सिल्वर आर्टिकल दूसरी जगह शिफ्ट कराए, क्योंकि एन एन डब्ल्यू जो है अट्रैक्शन का जोन है। अभी कोई भी पर्सन आएगा तो उसको वो अट्रैक्ट करेगी, भले ही वो डायमंड लेने आया या नहीं आया, लेकिन जब हमने उसको डायमंड वहाँ शिफ्ट कराया तो लोगों को अट्रैक्ट करेगा। ये जितने भी शोरूम्स हैं, जहाँ ट्रायल रूम है, ये एन एन, क्योंकि आप डिसाइड कहाँ से करते हो कोई भी चीज़ लेने का, आपको अपने ट्रायल रूम में देखा अच्छा लग रहा है, बस वहीं पे ड्रेस खरीद ली, या फिर विंडो शॉपिंग में कि आप घुसोगे ही तब जब आपको देखा कि हाँ ये चीज़ अच्छी लग रही है, आप तब अंदर घुसोगे, है ना।
हम्म।
तो यहाँ हमारा वास्तु काम में आता है। तो कई जगह हम न्यूमरोलॉजी देखते हैं तो डिपेंड करता है सामने वाले की प्रॉब्लम क्या है।
तो बहुत से शोरूम में अगर ये जो ट्रायल रूम्स होते हैं उन्होंने अगर वास्तु कर रखा होगा तो वहाँ पे ट्रायल रूम एन एन डब्ल्यू में ही होगा।
एन एन डब्ल्यू, हाँ। नहीं, डिपेंड करता है। अभी मान लो एन एन डब्ल्यू अवेलेबल नहीं है, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट अवेलेबल नहीं है, तो हम दूसरी जगह भी देखते हैं, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं है ना हर एक के पास एन एन डब्ल्यू में ही हो। अब मान लीजिए एन एन डब्ल्यू में मैंने बताया ना, जैसे उन्होंने अंदर शो विंडो तो दूसरी उसमें था और उन्होंने एन एन डब्ल्यू में अपने सिल्वर आर्टिकल्स रख लिए, तो डिपेंड करता है कि और कौन सी जोन्स अवेलेबल है, क्योंकि हर एक का वास्तु एक तरीके से नहीं किया जा सकता। तो हम जो दूसरी अवेलेबल अच्छी जोन है उसमें सामान को शिफ्ट करवाते हैं या उस तरीके से करते हैं।
मैम आपने स्टार्टिंग में बताया था कि आपको खुद प्रॉपर्टी के बहुत ज़्यादा इश्यूज आ रहे थे, तो मैं जानना चाहता हूँ आपको क्या इशू आ रहे थे और आपने बताया था कि आपने एक पिरामिड रखा था, तो थोड़ा और डिटेल में बताओ ताकि ऑडियंस को जो ऐसे इश्यूज फेस कर रही है वो आप एक बढ़िया रेमेडी और अच्छे से एक्सप्लेन करो, मतलब ये पूरा।
देखो प्रॉपर्टी का जो होता है वो न्यूमरोलॉजिकली हम देखते हैं प्रॉपर्टी योग, है ना। अभी जैसे मैंने बताया कि मेरे हस्बैंड के पास भी वो योग नहीं था, मेरे पास भी वो योग नहीं था।
हम हम कैसे चेक कर सकते हैं वो योग, मतलब पता
मेरे आपके डेट ऑफ बर्थ में फाइव एट टू ये नंबर होना चाहिए।
तीनों होने चाहिए कोई भी एक?
कोई एक है तो दूसरे के पार्टनर के साथ हम वो करके जॉइंट प्रॉपर्टी दिलवाते हैं।
हम्म।
अब मान लीजिए मेरे पास भी नहीं है, मेरे पास भी फाइव नहीं है, एट है सिर्फ, फाइव भी नहीं है, टू भी नहीं है, मेरे हस्बैंड के पास भी फाइव नहीं है। Five is the master number, मैंने आपको बताया था ना।
अगर इनमें से दो हैं तो?
पांच नंबर कंपलसरी है, पांच नंबर दिला के चला जाएगा।
अच्छा,
अगर पांच नंबर है तो दिला के चला जाएगा, लेकिन अगर पांच नंबर नहीं है, पूरी डेट ऑफ बर्थ
पूरी डेट ऑफ बर्थ में देखना तो हम तो बॉर्न ही 1995 में, तो जितने वो साल पैदा हुए सब
फाइव है तो सर
नहीं
प्रॉपर्टी ले सकते हैं।
मतलब इशू कब आएंगे?
ले सकते हैं, लेकिन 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 फाइव को एक्टिवेट करना पड़ेगा। उसके साथ साथ आपके दूसरे योगास क्या बन रहे हैं वो भी देखना बहुत जरूरी है। अब जैसे अगर आपने पांच नंबर है, लेकिन अगर दूसरा कोई योग आके उसे बिगाड़ रहा है, है ना, जैसे नेम नंबर से या दूसरे योग आके बिगाड़ देंगे तो उसका कोई फायदा नहीं होगा ना, वो आपको कॉन्ट्राडिक्टरी वो क्रिएट कर देगा।
अच्छा, ओके।
जैसे टू एट का कॉम्बिनेशन है किसी का या एट टू का कॉम्बिनेशन है, तो ऐसे लोगों को डीप वाटर में नहीं जाना चाहिए।
अच्छा।
हाँ, अगर डीप वाटर में जाएंगे तो उनके डूबने के चांसेस बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं। जैसे अगर स्विमिंग पूल में भी जाएंगे, मेरे एक क्लास में ऐसा ही था, मेरे स्टूडेंट थी, उनका यही कॉम्बिनेशन बन रहा था, टू एट का कॉम्बिनेशन बन रहा था, और उन्होंने कन्फेस किया कि हाँ मैम, मैं जब हरिद्वार में थी, मतलब मैं डूबते डूबते, मतलब ये थे पांच लोग पानी में थे, मतलब लेकिन उनकी जान जाते जाते बची थी बस, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हम जो न्यूमरोलॉजी से प्रिडिक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा कॉम्बिनेशन या एक ऐसा योग जो मिस्टीरियस डेथ को दिखाता है, या आपकी जो डेथ के चांसेस वो बनेंगे वो अचानक से सडन डेथ को दिखाता है, जैसे कि फोर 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 या फोर फोर एट या एट फोर फोर। जैसे कि श्रीदेवी, श्रीदेवी की जो डेट ऑफ बर्थ है वो है थर्टीन अगस्त नाइनटीन सिक्सटी थ्री, जो उनका बॉर्न डेट हुआ थर्टीन, यानी कि चार मूलांक हुआ। अगर भाग्यांक की बात करें तो उनकी पूरी डेट ऑफ बर्थ को टोटल करते हैं तो वो डेस्टिनी नंबर फोर आता है, तो चार चार हुआ, और जो उनका नेम नंबर है वो भी फोर पे आता है, तो फोर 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 ऊपर से जब वो उनका टाइम चला तो वो टाइम पीरियड उनके अगेंस्ट था, तो वो जो मिस्टीरियस डेथ या सडन डेथ, ये फोर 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 या एट फोर फोर या एट एट एट, ये ऐसे कॉम्बिनेशंस में दिखाया जाता है।
हम्म। ये और भी नंबर्स में भी है कि जैसे फाइव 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 हो रहा है या सेवन सेवन,
नहीं, फाइव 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 अगर ट्रिपल आ रहा है, मोर देन फाइव आ रहा है, तो वो आपको लेजी बना देगा, आप प्रोकेस्टिनेशन जैसी आदतें हो जाएगी, टाल मटोली करने लग जाओगे।
अच्छा,
फाइव आपको अच्छा है, पॉजिटिव है, लेकिन जहां पर ये बढ़ा तो आपके अंदर टाल मटोली करने की चीजें ज्यादा हो जाएगी।
तो मतलब ज़्यादा है कुछ चीज़ तो नेगेटिव असर आएगा उस।
ऑब्वियसली जैसे कहते हैं ना, कोई चीज अगर खाना अगर ज्यादा खा लोगे तो क्या होगा, एसिडिटी का प्रॉब्लम हो जाएगा। सेम विद द नंबर्स कि अगर कम है या वो नंबर नहीं है तो उसमें भी प्रॉब्लम्स, अगर ज़्यादा है तो उसमें भी प्रॉब्लम।
तो मैम प्रॉपर्टी के लिए रेमेडी क्या है कि अगर किसी को वही अपना योग नहीं बन रहा।
देखो वही सबसे पहले मैंने इसमें बताया ना, बुल्स आई जो है हमारा नंबर फाइव है, है ना, तो इसको फाइव को एक्टिवेट करते हैं।
हाँ।
और फाइव को एक्टिवेट करने के लिए हम कहते हैं गाय को चारा खिलाओ, है ना, गाय को चारा खिलाओ, बर्ड्स को जो दाने हैं वो खिलाओ, हरा दाना खिलाओ, मतलब मूंग की दाल खिलाओ।
अच्छा।
और इसके अलावा आप नंगे पैर चलो घर में या टेरेस पे आधा घंटा, विद दिस इंटेंशन कि मैं अर्थ फैक्टर ले रहा हूँ या अर्थ फैक्टर ले रही हूँ।
घर में?
क्योंकि एक नींबू जब लेमनेड बनाते हो, है ना, आप नॉर्मली गेस्ट को दे देते हो, वो लेमनेड का काम करता है, लेकिन नींबू विटामिन सी का भी काम करता है। लेकिन उसका पर्पस वहाँ पर क्या हो जाता है कि भाई यहाँ मैं विटामिन सी का इंटेक कर रहा हूँ, है ना। तो इस तरीके से ये चीज़ें चलती है। अब जैसे बात चल रही है एग्जाम्स की, तो मैं एक छोटा सा बच्चों की रेमेडी शेयर करती हूँ, क्योंकि एग्जाम्स आ रहे हैं जी, एग्जाम
हाँ एक, हाँ वो करो प्लीज़, बच्चे पढ़ नहीं रहे बिल्कुल भी आज, फ़ोन में ही लगे रहते हैं।
एग्जाम्स आ रहे हैं, जैसे बच्चों को क्या करना है, आपने देखा होगा कि बच्चे फोकस नहीं कर पाते हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। सबसे पहले तो उन्हें W S W, west south west, है ना, ये जोन में अपना कोई पेन स्टैंड रख देना है।
अच्छा।
बिल्कुल, क्योंकि वेस्ट साउथ वेस्ट हमारा पढ़ाई का ही जोन है, तो वहाँ पर जो होगा वो छपने लग जाएगा, बच्चे के माइंड में वही चीज़ छपेगी। अगर आप बैट बॉल रखोगे तो वो छपने लग जाएगी। तो आप वेस्ट साउथ वेस्ट में पेन स्टैंड या बुक्स रख सकते हो तो बुक्स रख दो, अगर खुद बैठ के पढ़ सकते हो तो बहुत ही बेस्ट है। उसके अलावा आप एक चीज़ कर सकते हो, एक गणेश जी का थंब जितना इतना आपको एक आइडल रखना है, है ना, तो वो रख सकते हो, तो जिससे क्या होगा बच्चे का फोकस बढ़ेगा।
अच्छा।
साथ ही साथ आपको क्या करना है, एक कांच के ग्लास में पानी लेना है, दो नींबू डालने हैं उसमें साबुत, और वो नींबू येलो कलर के होंगे। वो यहाँ पर बच्चे की स्टडी टेबल पे रहेगा, जिससे क्या होगा बच्चे को फोकस करने में आसानी होगी, कंसंट्रेट कर पाएगा, जो बच्चा याद करेगा वो भूलेगा नहीं।
अच्छा।
यही रेमेडी आप बिजनेस में भी कर सकते हो, ग्लास में पानी डाल के और नींबू रख के, बिजनेस में बहुत ग्रोथ आती है इससे भी। तो ये भी एक बहुत पावरफुल रेमेडी है।
वाह ma'am, thank you so much. अच्छा मैम, थोड़ी क्रिस्टल्स की बात करते हैं, आप क्रिस्टल्स में भी आपकी एक्सपर्टीज़ है, थोड़ा क्रिस्टल्स के बारे में बताओ कि सबसे पहले तो ये बताओ ये मिलते कहाँ से है, कैसे पता चले जेन्युइन है, और मतलब ये ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई चीज़ आपको मतलब क्रिस्टल जैसी चीज़ आपको
देखो क्रिस्टल्स क्या होता है, जेमस्टोन का सब्सटीट्यूट है। जेमस्टोन एक हाई वाइब्रेशंस के वो होते हैं, है ना। अगर जेमस्टोन आपने पहन लिया तो वो आपको एडवर्स इफेक्ट दे सकता है। वो पूरी दशाओं के हिसाब से पहनना बहुत ज़रूरी है और वो प्रॉपर उतरवाया भी जाता है कि इतने टाइम पीरियड के लिए आपको पहनना है। जबकि क्रिस्टल्स माइल्ड एनर्जी के होते हैं, क्रिस्टल्स हमेशा आपको पॉजिटिव इम्पैक्ट ही देंगे, कभी भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं देंगे। तो क्रिस्टल्स का क्या है कि अगर जैसे छोटी आप ज्वेलरी के उसको लेकिन चार्ज होना चाहिए, एनर्जाइज होना चाहिए, प्रोग्राम्ड होना चाहिए।
चार्ज कैसे होता है?
इसका पूरा प्रोसीजर है, वो हम अपनी क्लासेस में बना बताते हैं कि कैसे
ये मैम आपका रेड वाला चार्ज है ये जो आपने
नहीं, ये मेरे चार्ज है सारे, ये चार्ज एनर्जाइजर प्रोग्राम्ड है, तो ये अलग अलग प्रॉब्लम के लिए अलग अलग होते हैं। जैसे मैंने कहा ना, अगर कोई डेली रूटीन में नहीं कर सकता रेमेडी, तो इन क्रिस्टल्स को धारण करके भी आप सॉल्यूशन ले सकते हो। जैसे पाँच नंबर को ही एक्टिवेट करना है तो हम वहाँ पर ग्रीन एवेंचुराइन का दे देते हैं या मॉस एगेट का ब्रेसलेट दे देते हैं।
तो मैम वही मैं जानना चाह रहा हूँ कि आप उसे मंत्रों से मतलब वैदिक मंत्रों से चार्ज करते हो या कैसे?
उसके डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स होती है, वो दैट इज़ लाइक मैं अगर बताऊंगी भी तो वो पूरा टाइम लग जाएगा, इसीलिए मैं यहाँ पे नहीं बता पाऊंगी।
अच्छा।
बट हाँ, उसको क्लेंस, एनर्जाइज एंड प्रोग्राम होना ज़रूरी है, otherwise it will only as jewellery, वो एडवर्स इफेक्ट नहीं देगी। जैसे अगर सपोज आपको क्लाइंट्स नहीं आ रहे हैं, है ना, अभी क्लाइंट्स नहीं आ रहे तो आ, कोई भी ये कोई भी कर सकता है। एक आपको पायराइट का पिरामिड लेना है, उसके नीचे अपना विजिटिंग कार्ड रखना है। विजिटिंग कार्ड रखा, पायराइट का पिरामिड उसके ऊपर रखा और उसके चारों तरफ येलो सिट्रीन के टम्बल्स रख दो और बस उसे अपने वहाँ रख दो, वर्किंग प्लेस पे रख दो। वो विजिटिंग कार्ड पे आपका जो पायराइट का पिरामिड है वो और येलो सिट्रीन के टम्बल्स वो अपना काम करते रहेंगे और आपका बिजनेस जो है बहुत ग्रो करेगा।
मैम बट इन चीज़ों के नाम पे भी तो स्कैम चल रहा है मार्केट में कि बस ग्लास ग्लास है, तो लोग पहचाने कैसे कि असली ये, हाँ ये एनर्जाइज्ड भी है, प्रोग्राम्ड भी है।
देखो, पहचानने के लिए तो ये होता है, जब आप इन्हें बंद उसमें कमरे में जलाओगे तो इनके अंदर से स्पार्किंग निकलती है।
जल जलाओ मतलब माचिस से जलाओ?
हाँ। नहीं नहीं, माचिस से नहीं, उनको आपस में रगड़ोगे, जैसे पत्थर को रगड़ते थे तो एक स्पार्क निकलता है, तो वैसे ही इनके अंदर स्पार्क्स निकलता है। देखो ये काम कैसे करते हैं, ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड पे काम करते हैं। जैसे जब प्लैनेट्स रिवॉल्व कर रहे होते हैं तो जो रेज पड़ती है धरती पे, है ना, तो जिस पत्थर पे वो रेज पड़ी, जैसे अगर सैटर्न रिवॉल्व कर रहा है, मतलब सारे प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं, जिस प्लैनेट की रेज जिस पत्थर पे पड़ी वो उसका एट्रीब्यूट ले लेता है। जैसे नीलम, नीलम किसका है? सैटर्न का है। ऐसे ही है उसका सब्सटीट्यूट एमेथिस्ट, जैसे मैं खुद एट नंबर वाली हूँ, है ना, तो ये एमेथिस्ट उसका सब्सटीट्यूट है। तो एट, अब जो सैटर्न का कलर है कहीं ना कहीं ऐसा सही कलर है नीलम का भी और एमेथिस्ट का भी, तो उसने उसकी प्रॉपर्टी को अडॉप्ट कर लिया। अडॉप्ट करने का मतलब उसको एट को वो यानी सैटर्न को बैलेंस कर देगा। अगर वो आपको अच्छे रिजल्ट नहीं दे रहा, अगर आप आठ नंबर वाले हो, अच्छे रिजल्ट नहीं दे रहा, आठ नंबर वाले को तो मैं कहती हूँ मैंडेटरी है पहनो एमेथिस्ट, क्योंकि ये आपको, क्योंकि वो बहुत जल्दी हताश हो जाते हैं, वर्कोहॉलिक होते हैं आठ नंबर वाले, तो बहुत जल्दी हार भी मान जाते हैं। हार क्यों मानेंगे बेचारे, रिजल्ट बहुत देर से मिलता है ना, तो ये चीज़ें रहती
और मैम ये एक्सपेंसिव होते हैं?
नहीं। ये बिल्कुल भी एक्सपेंसिव, इतने एक्सपेंसिव नहीं होते हैं। जेम स्टोन्स हमारे बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, ये कोई भी इजीली कर सकता है।
लगभग कितना रेट होता है इनका?
डिपेंड करता है फाइव हंड्रेड, सेवन हंड्रेड।
मैम वास्तु के हिसाब से भी तो क्रिस्टल्स रखे जाते हैं ना घरों के कॉर्नर में, तो वो कैसे होता है, क्या होता है?
जैसे अभी अगर मुझे नॉर्थ वेस्ट या जैसे अगर अभी कोई बच्चे को बाहर जाना है, वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहा है या पीआर के लिए है या बाहर जाना चाहता है, तो हम वहाँ पर मॉस एगेट के बड़े बड़े टावर नॉर्थ वेस्ट में रखवा देते हैं, क्योंकि नॉर्थ वेस्ट क्या है, आपका सपोर्ट का जोन है, है ना।
नॉर्थ वेस्ट में, और जो अगर सोएगा पर्सन वो बाहर जाएगा ही जाएगा। ये भी एक रेमेडी है। जैसे अगर किसी को बाहर जाना होता है तो हम कहते हैं पहला नॉर्थ वेस्ट में सो जाओ। अगर नहीं सो सकता वो पर्सन तो वहाँ पर मॉस एगेट के बड़े बड़े टावर हम वहाँ पर रखवा देते हैं, प्लेस करवा देते हैं, जो कि उसके योग और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं बाहर जाने के।
और हम जैसे सोने की बात हो रही है, कुछ लोगों को नींद ही नहीं आती रात में, दो दो तीन तीन बजे तक उठे हुए हैं, उसकी भी कोई रेमेडी है?
उसके लिए बड़ा आसान सा है, वो आप सबके घर में इजीली मिल जाता है, स्टार अनीज, चक्रफूल उसे हिंदी में कहते हैं।
चक्रफूल हमें तो हमने नाम ही आज सुना है, घर में तो क्या ही मिलेगा।
हाँ, गरम मसाले में आपकी मम्मी को पता होगा।
मैम कभी मम्मी के मुंह से भी नहीं सुना, बात ये है असल में।
ये होता क्या है वैसे?
ये स्टार अनीज एक नाम है मसाले का, मसाले का गरम मसाला में डलता है, जैसे सिनेमन है, है ना।
अच्छा।
मैम गरम मसाला तो अलग ही मसाला है एक, उसमें भी कोई मसाला डलता?
नहीं नहीं, उसमें बहुत सारे, उसमें बहुत सारे मसाले डलते हैं। सिनेमन
मैम उसका तो एक चूरा ही आता है, पैकेट है।
आप रेडीमेड लेते हो ना, साबुत खड़े मसाले लिए जाते हैं।
हाँ।
अगर आप नाइन प्लैनेट्स को अलाइन करना चाहते हो तो उसकी भी रेमेडी है। आप गरम मसाले को पीसो मत, साबुत लेकर आओ, लेकिन उसे घर में ओखल से पीसना है, है ना।
अच्छा। अच्छा।
और ओखल से पीसने के बाद जब आपका खाना बन जाए तो उसके ऊपर ऐसे ही स्प्रिंकल करना है, अग्नि नहीं जली होनी चाहिए, मतलब गैस स्टोव नहीं जला होना चाहिए, वो बिल्कुल लास्ट में डलेगा, थोड़ा सा डलेगा, तो वो क्योंकि अग्नि के कांटेक्ट में आके वो प्लैनेट्स को वो कर देगा, क्योंकि हमारे गरम मसाले में भी बहुत सारे अलग अलग लौंग है, लौंग नेगेटिविटी उतारता है, सिनेमन स्टिक आपके नेगेटिविटी तो उतारता ही उतारता है, साथ ही साथ आपको पैसा भी देता है, है ना। तो अलग अलग स्पाइसेस अलग अलग उसको रिप्रेजेंट करते हैं। बर्गर पिज्जा,
मतलब वो जो मील खा रहे हैं हम, जो मसाला छिड़क के, तो वो खाने भर से हमारे स्टार्स अलाइन हो जाते हैं।
हाँ उसी में बस उस,
और कितने दिन तक ये फॉलो?
जी क्यों नहीं, वो अलाइन होते रहेंगे, आप उसे डेली यूज़ करो।
अच्छा।
तो लेकिन बात क्या है कि हम रेडीमेड बर्गर पिज़्ज़ा खाने वाले लोग हो गए हैं, है ना। तो आजकल रेडीमेड मसाले, जैसे आपने कहा कि नहीं पता है ना, तो रेडीमेड मसाला लेने लग गए हैं लोग। तो मिक्सर में पीसेंगे तो मिक्सर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कनेक्ट हो जाएगी, तो वो मिक्सर में भी नहीं पीसना, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं हो जाती है।
हम्म।
तो ये जो स्पाइसेस है, स्टार अनीज़ की पांच स्टार अनीज़ आपको लेनी है, वो अपने पिलो के नीचे रखनी है और सो जाना है। दूसरा, आप क्रिस्टल से
तुरंत आ जाएगी नींद तकिए के नीचे रखते ही?
बिल्कुल ये वन वीक तक तुरंत, तो मतलब देखो थोड़ा एक दो दिन तो रखता है, है ना, बट आपको थर्ड डे से रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे।
अच्छा अच्छा।
वीकली इसे चेंज करना है। इसके अलावा सोडा लाइट एक ब्रेसलेट है, सोडा लाइट का ब्रेसलेट पहना के मैंने बहुत सारे लोगों की इंसोमिया की जो टैबलेट्स है वो हटा दिया।
अरे वाह।
जी, सोडा लाइट का ब्रेसलेट they can wear, उससे भी नींद ना आने का प्रॉब्लम बहुत हद तक सॉर्ट होता है।
तो उस ब्रेसलेट को भी आप चार्ज करते हो या फिर वो सिर्फ?
हाँ, हमारे यहाँ से चार्ज और एनर्जाइज होकर जाते हैं, ऑल्दो बहुत सारी वेबसाइट्स वगैरह पे मिलते हैं, बट हमारे यहाँ से चार्ज और एनर्जाइज होकर जाते हैं।
बट मैम ऐसा तो नहीं होता जैसे ये सो जो आपने बताया सोडा लाइट का ब्रेसलेट, तो बंदे को नींद ही आई जा रही है दिन भर में ऐसे उसकी।
नहीं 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 नहीं, सोडा लाइट क्या करता है, एनर्जीज को शांत करता है। और सोने के लिए ना हमें एनर्जीज शांत करनी पड़ती है। अगर उस टाइम पे आपके माइंड में थॉट प्रोसेस चल रहा होगा तो क्या करेगा कि आप विचारों में उथल पुथल रहेगी तो आप नींद ही नहीं ले पाओगे, तो वो शांत करता है, तो एनर्जीज को शांत करने का काम करता है सोडा लाइट।
और मैम अगर किसी ने कहीं और से मंगाया तो वो चार्ज कैसे करे उसको? कोई स्पेसिफिक मंत्र है उसका?
फिर उसके लिए कोई स्पेसिफिक मंत्र नहीं है, फिर मैं अभी यही बताऊंगी कि उसे लेफ्ट हैंड में रखो, राइट हैंड ऊपर रहेगा और उसको विजुलाइज करना है कि मेरी जो भी इंटेंशन है ये पूरी हो रही है, देन आपको थर्ड आई चक्रा पे उसको प्लेस करना है, फिर उसके बाद उसको अपना पहन लेना है। बट पहले थोड़ा सा धुनी मतलब जैसे मंदिर में रख दो, स्मजिंग वगैरह कर दो, धूप दिया बाती दिखाकर, देन वियर दैट.
तो मैम ये रात में पहनना है फिर दिन भर पहन के रखना है?
दिन भर पहन के रखो, रात को अगर आपको लगता है नहीं, सोडा लाइट को तो आपको रात को पहनना है।
रात को ही पहनना।
नौ बजे के बाद, नौ दस बजे के बाद।
नहीं नहीं, ये पूरा टाइम पहने रहो, ऐसा नहीं है कि उसे उतारना है, बट अगर आपको कहीं जाना है कुछ ऐसा है तो उतार सकते हो, हाँ, बट पहनोगे नहीं तो कैसे? अगर आपको लगता है कि मैं पहन नहीं सकता तो सोडा लाइट के बड़े बड़े पत्थर आप अपने बेड के सिरहाने पे रख के भी सो सकते हो।
और ऐसा भी है कि जैसे पहन लिया और कहीं जा, कोई ऐसी जगह जहाँ नहीं जाना चाहिए वहाँ चले गए तो वो फिर उल्टा पड़ रहा है, ऐसा कुछ तो नहीं है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा
मतलब जैसे बहुत सारे यंगस्टर हैं स्मोक कर रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं पहन के या पार्टी कर रहे हैं, तो ऐसा वो एडवर्स इफेक्ट तो नहीं देता?
नहीं, कोई एडवर्स नहीं है, कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं है। इनफैक्ट हम तो एडिक्शन इनसे छुड़वाते हैं।
अच्छा।
एडिक्शन नहीं, फिर उसके लिए एडिक्शन के लिए उसके लिए प्रॉपर कॉम्बिनेशन बनाते हैं, उससे हम सामने वाले पर्सन से बात करते हैं कि क्या क्या वजह है, डिप्रेशन तो नहीं है जिसकी वजह से एडिक्शन हो रहा है, तो वो डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया होता है, फिर उसके कॉम्बिनेशंस बना के हम अपने क्लाइंट को देते हैं।
इसी वाले से एडिक्शन के लिए कौन सा क्रिस्ट,
अच्छा, एक चीज़ है हमारे न्यूमरोलॉजी का, जैसे हम क्लासेस लेते हैं तो आपके प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं बताना चाहूँगी कि हमारी अगर किसी को भी ज्वाइन करना है तो हमारे थ्री डेज़ की क्लासेस आके ज्वाइन कर सकता है,
तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे ताकि लोग आपको इजीली,
क्योंकि because we want, thanks to Padma ji and Rahul ji, because हम लोगों ने यही सोचा है कि न्यूमरोलॉजी एक ऐसी विद्या है ना जिसको सबको आना चाहिए। अभी जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप कुछ और नहीं कर सकते तो एटलीस्ट अपना मोबाइल नंबर, क्योंकि मोबाइल नंबर आज के टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके जितने भी बिजनेस हो रहे हैं, आपने मुझे भी कॉल किया या मैंने आपको कॉल किया, फ़ोन के माध्यम से किया, या मैं आपको फ़ोन से ही जानती हूँ, है ना, जैसे पॉडकास्ट वगैरह देखा। तो अब क्या है, फ़ोन एक बहुत बड़ा एक सोर्स बन गया है बिजनेस के लिए या हर चीज़ के लिए, है ना। तो अगर फ़ोन नंबर आपका पॉजिटिव नहीं है तो प्रॉब्लम्स वहाँ से भी हो सकती है बिजनेस की, इन टर्म्स ऑफ रिलेशनशिप, हर चीज़ में। तो हम वहाँ से भी सॉल्यूशन दे सकते हैं। अगर जैसे अगर किसी को भी बिजनेस से रिलेटेड दिक्कतें आ रही हैं तो अपने मोबाइल नंबर में नाइन वन थ्री सेवन या फिर nine one five seven six ये अगर रखते हैं तो बिजनेस से रिलेटेड सारी दिक्कतें दूर हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मेरा मोबाइल नंबर है nine three double five one seven triple five six, है ना, तो अभी उसमें फाइव भी है, सेवन भी है, सिक्स भी है, नाइन भी है। तो क्या हुआ कि बिजनेस क्लाइंट्स वो सब अट्रैक्ट करता है।
मतलब कोई ऐसा स्पेसिफिक ऑर्डर नहीं है, बस ये पावरफुल नंबर्स आपके नंबर में आने चाहिए।
ये कॉम्बिनेशन होने चाहिए।
पर हाँ, इनके साथ साथ अगर जैसे टू नंबर के लिए कहते हैं ये नहीं होना चाहिए, थोड़ा नेगेटिव है, तो अगर वो भी है तो उसका असर गलत आएगा।
जी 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 डिपेंड करता है सामने वाले का काम क्या है। फॉर एग्जाम्पल अगर वो मॉडलिंग में है है ना, या फिर ऐसे बॉलीवुड इंडस्ट्री में है, तो हम उसको टूर दिलवाएंगे।
अच्छा।
हर एक के लिए हर एक नंबर डिफरेंट डिफरेंट होता है। ऐसा नहीं होता कि हर चीज़ के लिए हर चीज़ आपके लिए सही है और हर चीज़ मेरे लिए सही है, है ना। जो आपकी हॉबी है वो मेरी हॉबी नहीं हो सकती है। तो हर एक का अपना अपना वो होता है कि उसका प्रोफेशन क्या है, काम क्या है, उस पर डिपेंड करता है। जैसे पढ़ने वाले बच्चे हैं, पढ़ने वाले बच्चों के लिए हम कहते हैं वन सेवन रखो, वन सेवन एक साथ, वन सेवन हो या सेवन वन हो, इसी तरीके से वन थ्री या थ्री वन।
अच्छा।
तो ये क्या करता है उनको पढ़ने का, क्योंकि तीन नंबर क्या है, ज्ञान का भूखा, ज्ञान के लिए ललायित है ना, हंग्री फॉर नॉलेज, तो कहीं ना कहीं वो उसकी तरफ भागेगा और उसको पढ़ने बिठाएगा भी।
हम्म।
बट मैम उसके आगे पीछे अगर और अलग कॉम्बिनेशन आ रहे हो तो फिर तो वो सब देखना ही पड़ता होगा।
हाँ, वो भी सब देखना पड़ता है ऑब्वियसली, बट हाँ एटलीस्ट अगर वन थ्री है और उसका टोटल नंबर, टोटल नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी का मोबाइल नंबर का टोटल फोर है और बच्चे का ही है, तो वो डिस्ट्रैक्शन होगी, उसे पढ़ने में ध्यान ही नहीं लगाएगा, है ना। अब जैसे अगर मैं यही कहूँ डिस्ट्रैक्शन होगी, अगर साउथ में बैठा है बच्चा और वो वहाँ बैठ के पढ़ रहा है तो उसे नींद भी आ सकती है।
अच्छा मैम, लेकिन देखो इतनी सारी साइंस है, अब जैसे मान लो मोबाइल नंबर है वो नेगेटिव नंबर पे है, पर घर का वास्तु ठीक है और एस्ट्रोलॉजिकली टाइम अच्छा चल रहा है, तो क्या क्या इम्पैक्ट करेगा क्या नहीं करेगा?
हम्म। हाँ, अभी एस्ट्रोलॉजिकली इम्पैक्ट आ रहा है, अच्छा आ रहा है, यानी कि दशाएं आ रही हैं जो आपको देना चाहती हैं, है ना, तो वो आपको देंगी। लेकिन जो घर का वास्तु है जो खराब हुआ हुआ है, है ना, तो वो उतना नहीं देंगी जितना वो देना चाहती हैं। ये तो वही बात है ना कि डेस्टिनी आपको देना चाह रही है, आपने आज मान लो डेस्टिनी कह रही है भैया तू बटोर ले, तेरी झोली जितनी बड़ी होगी मैं उतना देना चाहती हूँ, लेकिन आपकी झोली अगर छोटी है तो आप कितना बटोरोगे। वहीं अगर मान लीजिए मुसीबतें आ रही हैं, मान लीजिए उसका न्यूमरोलॉजी भी ठीक नहीं है, वास्तु भी खराब है, तो ऐसे में उस पर डबल इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर मान लीजिए न्यूमरोलॉजी ठीक है, वास्तु खराब है, तो इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। ओवरऑल हर चीज़ का ना अलग-अलग माध्यम होता है देखने का, और हमें सामने वाले का चार्ट देख के पता चल जाता है कि प्रॉब्लम आ कहाँ से रही है।
कोई एक चीज़ खराब है तो इतना इम्पैक्ट नहीं होगा जैसे तीनों में।
नहीं, ऐसा ज़रूरी भी नहीं है। देखो हर चीज़ के लिए हर चीज़ करना ज़रूरी नहीं होता है, प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है ये जानना ज़रूरी होता है। रूट कॉज को पकड़ना ज़रूरी है कि भाई वास्तु की वजह से प्रॉब्लम आ रही है या न्यूमरोलॉजी की वजह से प्रॉब्लम आ रही है। ज़रूर, जैसे मैंने आपको शोरूम का बताया,
पर हम ये भी तो कोई बताएगा नहीं, जैसे आप न्यूरोलॉजिस्ट के पास गए वो कहेगा कि दिक्कत एस्ट्रोलॉजी में या एस्ट्रोलॉजिकली या वास्तु।
नहीं, जब हमारे पास कोई क्लाइंट आता है ना तो हमें समझ में आ जाता है कि जैसे उसके चार्ट अगर हमें दिख रहा है कि भाई ये योग बन रहा है, अच्छा योग है, सामने वाले से हम उसके लाइफस्टाइल के बारे में भी पूछते हैं। अभी मान लो फॉर एग्जाम्पल नौ नंबर का पर्सन है, जैसे आप में से ही शायद किसी का नाइन नंबर है ना,
नहीं।
अ, नहीं।
नहीं अच्छा किसी, मुझे लगा शायद, अच्छा मुझे लगा शायद, तो अभी जैसे नौ नंबर वाला पर्सन खाली बैठा होगा, है ना, और फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होगा, तो उसको प्रॉब्लम्स आएंगी ही आएंगी। चाहे मतलब सिटिंग जॉब कर रहा है, लेकिन नाइन नंबर एनर्जी को कहता है कि एनर्जी डिसॉल्व करो, आपके पास इतनी एनर्जी है तो आप, हम उससे पूछते हैं, अगर जैसे सपोज नाइन नंबर वाला पर्सन है कि आप बाहर आउटडोर एक्टिविटी करते हो, योगा करते हो, जिम करते हो, कुछ भी ऐसा है करते हो, वो कहता है नहीं करता, तो समझ में आ गया यहाँ न्यूमरोलॉजिकली प्रॉब्लम दे रहा है।
अच्छा।
तो सबसे पहले उसका नाइन नंबर बैलेंस कराएंगे। अब हमने देखा योगास करेक्ट है, सब कुछ करेक्ट है, नेम भी सही है, सब चीज़ें सही चल रही हैं, तो प्रॉब्लम तो कहीं और है। अब जैसे किसी ने कहा, नॉर्मली लोग आते हैं वास्तु कराने कि पैसों से रिलेटेड दिक्कतें, है ना। अभी आ, मैं घर का वास्तु करने गई थी तो वहाँ पर वही ऑब्वियसली पैसों से रिलेटेड दिक्कतें जो थी उसके अकॉर्डिंग करा। उस बच्चे का, उनकी डॉटर थी, उसका बच्चे का जो बेडरूम था वो एन एन डब्ल्यू में था, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, जो कि अट्रैक्शन का जोन है, सेक्स एंड अट्रैक्शन कहते हैं उसे।
अट्रैक्शन का जोन है।
तो और उनकी डॉटर जो थी वो टीनेजर चाइल्ड है ना। तो हमारा काम होता है बात करने का, काउंसलिंग करने का। तो हमने उनसे पूछा क्या बच्चा किसी बुरी संगत में है? उन्होंने कहा मैडम आपको कैसे पता? मैंने कहा कुछ नहीं, बस आपके वास्तु से थोड़ा हमने जाना। तो हमें वहाँ पे देख के समझ में आ गया कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम की वजह से हुआ, तो उसको हमने वहाँ पर भी वो भी करेक्ट।
गॉट it got it.
तो आपके चार्ट से बहुत सारी चीज़ें प्रिडिक्ट हो जाती है, ऐसा नहीं कि आपका सिर्फ वही चीज़ प्रिडिक्ट होती है। अब जैसे छोटी छोटी रेमेडीज़ हम वैसे भी दे देते हैं, जैसे किसी को पैसों से रिलेटेड दिक्कत है, है ना, तो ग्रीन पेन से अपने लेफ्ट हैंड पे आपको लिखना है two three four four five one. Three
कहाँ पे लिखना है?
लेफ्ट हैंड में यहाँ पर नीचे की तरफ, नीचे, हाँ यहाँ पर आप लिख दीजिए two three four four five one, two three four four five one, हाँ जी, और उसे चांट करिए two three four four five.
यहाँ पर, इधर? अच्छा, बोलना भी है कितनी बार?
बोलना भी है ट्वेंटी वन टाइम्स बोलिए, या आप जब आप उठ सोते बैठते उठते बैठते जब आपको लगे two three four four five one, two three four four,
green marker से लिख लें और जब वो फेड होगा फिर फिर से लिख दें उसी के ऊपर।
हाँ जब कभी याद आता है तब लिख दीजिए, बट चांट कीजिए और उसको आप लिखते रहिए। आप जरूरी नहीं हाथ पे ही लिखे, लेफ्ट बॉडी पार्ट में कहीं पर भी लिख सकते हैं, नीचे पैर पे भी लिख सकते हैं कहीं पर। अगर आपको विजुअल नहीं दिखाना किसी को तो पैर
जिनको दिक्कत नहीं है पर वो चाहते हैं और आता रहे और आता रहे,
आपको बहुत पैसा देगा, अचानक से पैसा कहाँ से देगा मुझे भी नहीं पता, कोई भी कर सकता है, जिसे दिक्कत भी नहीं है।
मतलब कोई भी कर सकता है ये, जिसे दिक्कत नहीं भी है वो भी कर सकता।
Two three four four five one मैं लिख, मेरे पास और भी बहुत सारी, मैं कहती हूँ ना अपने तरकश में इतने तीर रखो कि आपको कब कौन सा तीर यूज करना है मुझे भी नहीं पता, है ना।
ma'am आप लिखते हो?
मतलब कि आपके पास इतने तीर है कि एक ही प्रॉब्लम के पचास सॉल्यूशन है आपके पास। मेरे पास क्रिस्टल है, मेरे पास यंत्रा है, मेरे पास मंत्रा है, मेरे पास सोप है, मेरे पास वैसी रेमेडीज है, वास्तु।
अच्छा मैम, अगर आप इत- मतलब मैं वैसे पूछ रहा हूँ आपसे कि एज अ क्या कह सकते हैं उसे, एज अ क्लाइंट ही पूछ रहा हूँ मैं आपसे कि आपके पास इतने यंत्र है, इतने तीर है आपके, तो क्या तो आपका तो कभी डाउनफॉल आता ही नहीं होगा money wise, month on मंथ आप ग्रो ही करते रहते होगे।
money wise की बात कर रही हो? बिल्कुल, देखो जब से पहली बार, जब से मैंने इस नेम को करेक्ट किया न्यूमरोलॉजी ने, न्यूमरोलॉजी ने बहुत दिया है मुझे, पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। बट पैसे की अगर बात करें तो पैसा आप हर कोई अंबानी नहीं बन सकता। अगर हर कोई अंबानी बन जाए तो भगवान की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। लेकिन हाँ, डेस्टिनी में जो इवेंट है वो घट के रहेगा। मान लीजिए किसी का हाथ कटना है तो वो हाथ नहीं कटेगा। हम न्यूमरोलॉजिस्ट, एस्ट्रोलॉजर क्या करते हैं, वो इवेंट को इस तरीके से अरेंज करवाते हैं कि वो हाथ ना कट के सिर्फ एक उंगली कट जाए, क्योंकि हम भगवान ने जो डेस्टिनी चेंज कर दे, डेस्टिनी हम चेंज नहीं कर सकते। अभी भगवान ने देना है तो हम कहते हैं अपनी झोली थोड़ी सी बड़ी कर लो, मतलब कि और उसके अच्छे रिजल्ट्स मिले, क्योंकि आपका टाइम पीरियड अच्छा आया है। तो हम उस तरीके से चीज़ों को करवाते हैं। देखो भगवान ने जो करना है उसके अगेंस्ट हम नहीं कर सकते।
मतलब मैं वही जानना चाह रहा हूँ कि आपका फिर खराब तो नहीं होता होगा टाइम?
खराब हर एक का आता है, है ना, भगवान ने सब कुछ वो नहीं करा। लेकिन हाँ, जैसे अगर मुझे पता है कि मेरा ये वाला साल अच्छा नहीं आ रहा, तो मैं पहले से ही रेमेडीज़ करना शुरू कर देती हूँ, सो that कि उसके बुरे रिजल्ट मुझे ना मिले।
पर इफ़ेक्ट होता है उसका मतलब बुरा इफ़ेक्ट आता ही आता है अगर लिखा है तो।
उतना नहीं आएगा ना, फिर उतना नहीं आएगा तो वो टल जाएगा, कट जाएगा।
अच्छा कम आएगा। ओके।
मतलब एक चीज़ है कि आप आज अगर 1 लाख रुपया महीना कमा रहे हो, है ना, तो अगले मंथ आप सोचते हो कि मैं 1.5 लाख कर लूंगा, तो वो 1.5 लाख ना होके 1 लाख जो चल रही है गाड़ी वो चलती रहेगी, ठीक है।
हम्म।
और जो कटना है, मान लीजिए इवेंट आ रहा है कि आपको 10 लाख का नुकसान देना है, झटका देना है, डेस्टिनी में लिखा है, लेकिन आपका 10 लाख का झटका ना होके वो 10,000 में कन्वर्ट होके रह जाएगा।
ओ।
मैम ऐसा भी होता है, ऐसे हमने सुना है कि कुछ लोग कहते हैं कि यार आपका एक्सीडेंट होगा या आपकी कुंडली दिखा रही है, आपके नंबर्स दिखा रहे हैं, तो फिर आपका बहुत खून बहेगा, जाके तुम हॉस्पिटल में खून दे दो ताकि वो चीज़ टल जाए। तो ये ये चीज़ भी होती है?
ये सही है, ये सही है।
आप करवाते हो ये चीज़?
हाँ, ये हम कहते हैं इवेंट प्लानिंग। किसी का जेल योग बन रहा है या किसी का न्यूमरोलॉजिकल चार्ट में ऐसा कुछ 4994 एक ऐसा कॉम्बिनेशन है, किसी का बेसिक 4 डेस्टिनी 9 या 9 बेसिक डेस्टिनी 4 हो।
मैम ये तो मेरा कॉम्बो कॉम्बो है, जल्दी बताओ रेमेडी।
तेरा क्या फोर और एट है तेरा?
फोर नाइन है।
4 9 का कॉम्बिनेशन होता है। अब देखो उसमें भी हम ये देखते हैं महादशा कि आ रही है। अब आप कहोगे 4 9 तो बचपन से ही चल रही है ना, कब आएगी, ये भी तो बात होती है ना।
हाँ।
तो उसके लिए हम दशा कैलकुलेट करते हैं। तो वो जब दशा आएगी तो वो आपको प्रॉब्लम दे सकती है। ऊपर से पर्सनल ईयर कौन सा आ गया, तो वो अगर हमने देखा कि सामने वाले का वो टाइम पीरियड आ रहा है, तो हम कहते हैं हॉस्पिटल जाओ, हॉस्पिटल जाके आपको कुछ नहीं करना, आधा घंटा बैठो, मोबाइल पे गेम खेलो, कुछ भी करते रहो नियर बाय, है ना। फिर जाओ कैंटीन में, हॉस्पिटल की कैंटीन में, वहाँ से कुछ भी खा पी लो,
अच्छा।
और उनको पैसे दे दो।
उनको पैसे दे दो। साथ में अगर हो सके, अगर आप इवेंट बहुत ख़राब वाला आया है कि हॉस्पिटल में एडमिट होना ही होना है, कई बार ऐसा भी होता है कि हॉस्पिटल के चक्कर लग रहे हैं, लग रहे हैं और हॉस्पिटल में एडमिट होने की नौबत आ गई है, तो हम कहते हैं वहाँ से जो नारियल पानी मिलते हैं ना टेट्रा पाउचेज में, वो लेकर आ जाओ, डेली वो पीना, ठीक है। उसके अलावा फिर उसके बाद जो वाटर कूलर होते हैं वहाँ का एक सिप पानी ज़रूर पीना है, वो पानी पी लिया। अब आपको क्या करना है, डायबिटीज़ टेस्ट करा लो, नॉर्मल भी है तो आपको पता है मुझे डायबिटीज़ नहीं है, क्योंकि अगर मैं कहूँगी पिन मार के ब्लड निकालो तो आप कहोगे मैडम पिन लाऊं मारूं और वो करूँ, तो डायबिटीज़ टेस्ट करा लो। तो वो इवेंट को हमने प्लान कर दिया, यानी कि डेस्टिनी में लिखा था कि आपको हॉस्पिटल में रहना है। अब हॉस्पिटल में रहना है तो आपने क्या किया, आधा घंटा टाइम बिताया, हॉस्पिटल में रहना है यानी कि खाना पीना वहीं का खाना है, तो आपने खाना भी खाया, पानी भी पिया। सिस्टर्स आती है वहाँ पर, आपका ब्लड टेस्ट करती है, तो आपने अपना ब्लड टेस्ट भी दे दिया, तो वो इवेंट प्लान कर दिया।
और जेल वाले से क्या बोलते हो आप कि जेल होकर आओ, घर बैठो।
नहीं नहीं, फिर उसमें हम कहते हैं सब नहीं, अगर किसी का अरेस्ट वाला कुछ बना हुआ है योग, तो हम उसे कहते हैं एक कमरे में लॉक कर दो इस पर्सन को 48 आवर्स के लिए।
डंडे खा के आप।
अच्छा जी।
अब उसमें क्या करना है, ना तो आपको मोबाइल मिलेगा, ना आपको टीवी मिलेगा, ना आपको एसी मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा।
खाना मिलेगा गंदा सा?
खाना भी ये नहीं पनीर के पकौड़े मिल रहे हैं कि आ जाओ भाई।
दाल चावल, वो भी स्टील के बर्तन में।
हाँ, और दाल मतलब पूरी पानी ही पानी।
हाँ, मतलब कुछ, मतलब बात भी नहीं करनी घर वालों को, हाउस अरेस्ट कह सकते हैं, लेकिन वो फिर प्रॉपर उसका एनवायरनमेंट क्रिएट करना, यानी कि डेस्टिनी आपको जो इवेंट आपको लेकर आ रही थी
हाउस अरेस्ट
हाँ।
कि आपको जेल में जाना है, आपको वो भोगना है, तो हमने आपको वो भुगवाया, मतलब आपने वो भोगा, लेकिन अलग तरीके से।
बट मैम जैसे मान के चलो वो टाइम बन रहा है सितंबर से लेके कुछ अक्टूबर तक, तो ये रेमेडी आप तभी करवाओगे या वो आज ही कर ले बंदा और वो तब के लिए फ्री हो गया?
नहीं नहीं, वो फिर टाइम पीरियड देखना पड़ता है, वो पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ती है कि कौन से टाइम पीरियड में हो रहा है या क्या चीज़ें हो रही हैं, उसके अकॉर्डिंग हो रहा है। फिर देखो हमारा जो नेम नंबर है, नेम नंबर न्यूमरोलॉजी में एक बहुत बड़ा रोल प्लेयर है, तो वहाँ पर हम वो भी चीज़ देखते हैं, तो नेम बहुत सपोर्ट कर जाता है। जैसे संजय दत्त, संजय दत्त का करियर ग्राफ ऊंचाई पे तब आया था जब वो जेल से बाहर आया था। हालांकि किसी को उम्मीद नहीं थी कि वो छूट भी जाएंगे, है ना, लेकिन उनके नेम ने उन्हें बचा दिया, क्योंकि तीन नंबर जो है वो कहता है कि अगर आपने अपने किए पे पछतावा किया तो आपको माफ़ कर देता है।
हम्म।
जुपिटर क्या है? गुरु। गुरु का काम है माफ़ करना। तो वो जो तीन नंबर एक्सपेंशन का नंबर भी जैसे मैंने बताया अथाह पैसा देता है, तो उन्होंने जब अपने काम का उन्हें लगा कि हाँ मुझसे गलती हुई है, वो सब चीज़ें उन्होंने मानी, तो उसके बाद उनका करियर ग्राफ इनफैक्ट ग्रो ही किया। तो नेम नंबर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्लेयर है जो हम आगे अपने क्लाइंट्स को देते हैं कि न्यूमरोलॉजी में अगर उनका नेम नंबर सही नहीं है, फॉर एग्जांपल जैसे अभी मैंने चार नौ नौ की बात करी है, अगर आपका फोर वन का कॉम्बिनेशन है और दशा आ गई नौ की, तो बन गया चार नौ का योग, वहाँ पर भी आपको हेल्थ इश्यूज हो सकता है, राइट। तो इस तरीके से चीज़ें देखते हैं। अभी जैसे किसी को लॉयर के प्रोफेशन में देख जाना है, अभी लॉयर के प्रोफेशन में जाना है तो ये चार नौ या डॉक्टर के प्रोफेशन में जाना है तो हम फोर नाइन दिलवाते हैं उसे, क्योंकि क्या है हॉस्पिटल के चक्कर, तो डॉक्टर को तो हॉस्पिटल के चक्कर लगाने हैं।
अच्छा।
तो इस तरीके से हम चीज़ों को समझ के वो करते हैं। तो पर्सन टू पर्सन डिफर करता है कि किस सामने सामने वाले की ज़रूरत क्या है, हर पर्सन की ज़रूरत डिफरेंट होती है, है ना, तो उसके अकॉर्डिंग हम चीज़ें करते हैं।
लवली मैम, मज़ा आ गया आपसे बात करके और एक घंटा कब निकल गया हमें तो पता ही नहीं चला। आ, मैं जनता से दरख्वास्त करूंगा कि अगर आपको इस पॉडकास्ट में मज़ा आया तो भाई शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। हमने बहुत सारी रेमेडीज़ यहाँ पर मैम ने दी हैं, तो आपके नोन में जितने भी नंबर वालों को आप जानते हो ऐसे कॉम्बिनेशन जिनके साथ ऐसा कुछ हो रहा है, आप मैम से टच में हो सकते हो। सारी डिटेल्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। मैम को Instagram पे फॉलो भी कर लीजिए। और जैसा कि हमने बताया कि जो कोर्स है उसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में डाल रहे हैं, आप जाकर वो कोर्स में एनरोल हो सकते हैं, मैम से जुड़ सकते हैं। और हम मिलेंगे ऐसे ही एक और मज़ेदार एपिसोड के साथ। और आप हमारी मर्च भी ले सकते हैं, जैसे कि मैंने पहन रखी है। इसका बैक डिज़ाइन बहुत ही तगड़ा है और कुछ नए डिज़ाइंस भी लॉन्च हुए वेबसाइट पे, जाकर ज़रूर शॉपिंग करिए अपने लिए। और हम मिलेंगे ऐसे ही एक और मज़ेदार एपिसोड के लिए। हमारे रहते हुए आपकी लाइफ में कोई दिक्कत आएगी नहीं, सारे मिल के बहुत सारा पैसा कमाओ। और हम मिलेंगे आपसे। बोल शंकर भगवान की।
भगवान की जय।